रेप के दोशी को दस दिनों में फासी दी जाएगी जी हाँ आपने ठीक सुना रेप के कानून में बहुत बड़ा बदला होने जा रहा है आज मुख्य मंतरी ममता बेनर जी पश्शिम बंगाल विधान सबा में एंटी रेप बिल पेश करेंगी इस बिल में रेप को लेकर कई कड़े प्रावधान शामिल है दरासल कोलकता के आरजिकल मेडिकल कॉलेज में ट्रेनी डॉक्टर के साथ रेप और फिर उसकी हत्या की घटना से पूरा देश स्थब्ध है इस तरह की घटनाओं को रोकने के लिए पूरे देश भर में सक्त कानून बनाये जाने की मांग की जा रही है इसी को ध्यान में रखते हुए ममता सरकार नया कानून बनाने जा रही है आईए जानते हैं ममता सरकार के बिल में महिलाओं की सुरक्षा के लिए क्या खास है नमस्ते मेरा नाम ब्रिज दिवेदी है आप देख रहे हैं दैनिक जागरन कोलकता रेप मडर केस में मुख्यमंतरी ममता बेनरजी सरकार पर कई सवाल खड़े हुए है पूरे देश में रेप और मडर के आरूपियों के खिलाफ आक्रोश नजर आ रहा है डॉक्टर घटना के बाद से ही हरताल पर है इस मामले में राजी सरकार और कोलकता पुलिस की कारिश हली पर भी सवाल खड़े हुए है इन सब के बीच ममता सरकार ने महिला एयों बाल सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए ये कदम उठाया है जो बिल ममता सरकार पेश करने जा रही है उसका नाम है अपराजिता वीमेन एंड चाइल बिल तूसाउजन ट्वेंटिफोर इसे सदन में पारित कराकर हस्ताक्षर के लिए राजिपाल के पास भेज दिया जाएगा सीम पत से इस्तिफा की मांग करने वाली बीजेपी भी ममता सरकार की तरप से प्रस्तावित एंटी रेप बिल को समर्थन देने के लिए तयार है बताया जा रहा है कि प्रस्ताविद विधियक कानून जाच और अव्योजन प्रक्रिया में भी बदलाव करता है जिसके तहत रेप के मामलों की जाच शुरुवाती रिपोर्ट के 21 दिनों के भीतर पूरी की जानी है जिसे 15 दिनों तक बढ़ाया भी जा सकता है इसमें जिलास्तर पर एक स्पेशल टास्क फोर्स गठित किया जाएगा और जिसे अपराजिता टास्क फोर्स कहा जाएगा जिसका नेतरूत डिप्टी SP लेवल के अधिकारी करेंगे जो नए प्राउधानों के तहट अप्रादों की जाच करेगा इस बिल में सबसे जरूरी बात ये है कि रेप के मामले में दोशी पाए गए शक्स के लिए मृत्यू दंड का प्रावधान होगा अगर दोशी के कृत की वज़ा से पीड़ता की मौत हो जाती है या वो कोमा में चली जाती है पश्चिम बंगाल सरकार की और से जारी मौसोदे में कहा गया है कि रेप और गैंग रेप के दोशीयों को उनके बचे हुए जीवन के लिए आज जीवन कारावास की सजा दी जाएगी इस बिल का उद्देश रेप से जुड़े प्रावधानों में बदलाव करना महिलाओं और बच्चों की सुरक्षा को मजबूत करना है इस विद्यक में जाच में तेजी लाने और पीड़तों के लिए ततकाल नयाय दिलाने के लिए स्पेशल कोट और इन्वेस्टिकेशन टीम की स्थापना की जाएगी इस अपराजित टास्क फोर्स की यूनिटों में महिलाओं के साथ रेप और महिलाओं के खिलाफ योन अपराधों के मामलों में प्रभावी ढंग से और समय पर समालने के लिए जरूरी संसाधनों से लैस किया जाएगा जिर से पीड़ता और उनके परिवार के लोगों को आ इस दोरान पश्रिम बंगाल राज में उनके आवेदन में दंड को बढ़ाने और महिलाओं और बच्चों के खिलाफ इंसा के जग्धन क्रित की त्वरित जाच और सुनवाई के लिए रूप रेखा तयार करने के लिए है इस बिल को लाने का मकसद राज में महिलाओं और बच्चों के लिए एक सुरक्षित वातावरन बनाना है आपको बता दे बंगाल विधानसभा में सदन की कारवाही स्तगित होने के बाद भी विपक्षी दल भाजपा के सवी विधायक सदन के अंदर कुछ देर के लिए बैठे रहे और महिला डॉक्टर के प्रतिशोक वेक की कारवाही खत्म होने के बाद भी विपक्ष सदन के अंदर बैठे रहे ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि विधानसभा अद्यक्ष बीमान बैनेर जी ने दो दिविशेश सत्र के पहले दिन राज जी के दिवंगत पुर्व मुख्यमंत्री बुद्ध देव भट्टाचारिया क के साथ शोक प्रस्ताओं में महिला डॉक्टर का नाम शामिल करने की भाजपा की मांग को आस विकार कर दिया गया था आज के लिए इतना ही देखते रहिए दैनिक जागरन शुक्रिया